हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम राजस्थान के जो मुख्य मुख्य बावड़ी सरोवर, बावड़ी को वापी भी बोलते हैं और इंग्लिश में इसको स्टेप वेल्स के नाम से जाना जाता है, और जो मुख्य मुख्य झील हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और इस टॉपिक को हम क्वेश्चंस के थ्रू अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें हमें जो गलत युग्म है उसको पहचानना है, ठीक है। गलत युग्म को पहचानना है। इधर जल राशि दी गई है, मतलब जो बावड़ी है, झील है, उनके नाम दिए गए हैं और वो कहाँ स्थित है, इधर उनके नाम दिए गए हैं, ठीक है। तो देखो जो गेप सागर है वो डूंगरपुर में है, हमें पता है। कायलाना जो झील है वो जोधपुर में है। चंद बावड़ी जो है वो दौसा में है, दौसा के आभानेरी जगह पर। कहां पर? आभानेरी जगह पर, ठीक है। फोर्थ जो ऑप्शन है इसका वो है गढ़सीसर बीकानेर में, तो ये गलत है, इस गलत को ही हमें पहचाना था, गलत यही है। गढ़सीसर जो है वो जैसलमेर में है, ठीक है, गढ़सीसर जैसलमेर में है। और इसका निर्माण, गढ़सीसर का जो निर्माण है वो तेरह सौ सड़सठ ईस्वी में, तेरह सौ सड़सठ ईस्वी में रावल गढ़सीसर ने इसका निर्माण करवाया था। रावल गढ़सीसर ने इसका निर्माण करवाया था तेरह सौ सड़सठ ईस्वी में। उन्नीस सौ पैंसठ से पहले, उन्नीस सौ पैंसठ जो सन है उससे पहले जैसलमेर के जो लोग थे वो पेयजल, जो अपने पीने का पानी, वो इसी झील से, इसी मतलब जो जल राशि है इसी से प्राप्त करते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गढ़सीसर सरोवर कहाँ स्थित है, ठीक है। तो अभी हमने डिस्कस किया कि गढ़सीसर सरोवर है वो जैसलमेर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गेप सागर झील किस जिले में स्थित है, ठीक है। गेप सागर जो झील है वो डूंगरपुर में स्थित है। ये जो गेप सागर जो झील है इसका निर्माण, इसका निर्माण स्थापत्य कला के एक मर्मज्ञ हैं, मर्मज्ञ थे महारावल गोपीनाथ, महारावल गोपीनाथ, उन्होंने इस गेप सागर का निर्माण करवाया था, ठीक है। इस झील के किनारे, ये गेप सागर जो झील है इसके किनारे कई महल व मंदिर हैं और वो जो महल और मंदिर है वो डूंगरपुर का एक प्रसिद्ध पत्थर है जिसको परेवा के नाम से जाना जाता है, उससे वो निर्मित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चांद बावड़ी आभानेरी झील, आभानेरी, चांद बावड़ी आभानेरी किस जिले में स्थित है? तो अभी हमने डिस्कस किया फर्स्ट क्वेश्चन में कि चांद बावड़ी दौसा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तालाब ए शाही धौलपुर में है तालाब ए शाही, इसका निर्माण जहांगीर के किस मनसबदार ने करवाया था, ठीक है। तो देखो धौलपुर से 30 किलोमीटर दूर एक बसेड़ी गांव है, क्या नाम है? बसेड़ी गांव। उस गांव में तालाब शाही नामक झील है और इस झील के ऊपर एक मुख्य इमारत बनाई गई है, ठीक है। उसको आजकल मतलब अतिथि को स्वागत के लिए, उनको रोकने के लिए उस जगह का यूज किया जाता है। इस इमारत का निर्माण सोलह सौ सत्रह में, सोलह सौ सत्रह ईस्वी में जहांगीर के एक मनसबदार थे सुहेल का, सुहेल का, उन्होंने उसका निर्माण करवाया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चांद बावड़ी कहां पर स्थित है, ठीक है। तो चांद बावड़ी जो है वो आभानेरी दौसा में स्थित है, आभानेरी दौसा में स्थित है, ठीक है। ये जो चांद बावड़ी है, अगर ऊपर से, ऊपर से इसके पानी को देखते हैं तो टिमटिमाते हुए तारे की तरह इसका पानी नजर आता है, ठीक है। विश्व की सबसे गहरी ये बावड़ी है, झील है, जिसको स्टेप वेल्स के नाम से जाना जाता है। बावड़ी को वापी के नाम से भी जाना जाता है, गुजरात में वापी बोलते हैं। और ये जो चांद बावड़ी है वो तिलिस्म स्थापत्य के लिए, तिलिस्म स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। ऐसे बोलते हैं कि अगर कोई बंदा इसकी सीढ़ियों से उतरकर नीचे जाता है तो वो उन्हीं सीढ़ियों से वापस नहीं आ सकता अगर उन सीढ़ियों पर कोई चिन्ह अंकित ना किया जाए तो, ठीक है। मतलब इतनी सीढ़ियां हैं वहां पर, उनको गिना ही नहीं जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डूंगरपुर स्थित नौ लखा बावड़ी किसने बनवाई थी, ठीक है। तो डूंगरपुर स्थित जो नौ लखा बावड़ी है वो महारावल आस्करण, महारावल आस्करण की पत्नी थी प्रेमल देवी, ठीक है। महारावल आस्करण की पत्नी थी रानी प्रेमल देवी, उन्होंने बनवाया था, ठीक है। सोलह सौ दो ईस्वी में इसको बनवाया था, लेकिन अगर संवत की बात करें तो सोलह सौ उनसठ संवत में, क्योंकि जो विक्रम संवत है वो ईस्वी से सत्तावन वर्ष आगे है, ये हमें ध्यान होना चाहिए। मतलब आज अगर 2020 चल रहा है तो विक्रम संवत चल रहा होगा, सत्तावन वर्ष आगे लगा लो, ठीक है, दो हजार सतहत्तरवां विक्रम संवत चल रहा है। देखो ये प्रेमल देवी है, इनका पीहर में नाम ताराबाई था, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन ये आता है कि ताराबाई ने करवाया था तो ताराबाई इसका आंसर हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आभानेरी की चांद बावड़ी, देखो ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है, बार बार रिपीट हुआ है और अलग अलग एग्जाम्स में रिपीट हुआ है, या कांस्टेबल में रिपीट हुआ है, फिर कांस्टेबल 2007 में, 2010 में और 2010 के जो सेकंड ग्रेड का एग्जाम हुआ था आरपीएससी का, उसमें ये क्वेश्चन रिपीट, रिपीट हो रहा है बार बार। आभानेरी की जो चांद बावड़ी है वो दौसा में स्थित है, अभी हमने डिस्कस किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंग्लैंड की महारानी मेरी की दिसंबर 1911 की भारत यात्रा के स्मरण के लिए क्वीन मेरी जनाना घाट का निर्माण किया गया, तो वो कहां पर किया गया था? तो अजमेर में जो पुष्कर झील है, पुष्कर सरोवर है, उसके किनारे पर इस घाट का निर्माण कराया गया था, ठीक है। बाद में इसी घाट पर गांधी जी की अस्थियां बहाई गई थी, इसलिए इस घाट को गांधी घाट के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? गांधी घाट के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। इसी सरोवर के किनारे, पुष्कर सरोवर के किनारे बावन घाटों का निर्माण भी करवाया गया है। वो गुर्जर प्रतिहार शासक ने नौ सौ चौवालीस ईस्वी में उसका निर्माण करवाया था, बावन घाटों का, ठीक है, बावन घाटों का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन काल में राजस्थान का वह क्षेत्र जो जम्बुक रण कहलाता था, ठीक है, जम्बुक रण कौन सा क्षेत्र कहलाता था? तो केशोराय पाटन, जो कहाँ है? बूंदी में है। कहाँ है? बूंदी में है, वो जम्बुक रण कहलाता था। क्यों कहलाता था? क्योंकि यहाँ पर जम्बुक की भरमार थी। अब जम्बुक किसको बोलते हैं? रींछ जो जानवर होता है ना, उसको बोलते हैं जम्बुक, रींछ जानवर को बोलते हैं जम्बुक। और इस जगह पर जम्बुक या रींछों की भरमार थी, इस कारण इस केशोराय पाटन को जम्बुक रण बोला जाता था, ठीक है। ये जो केशोराय पाटन है वहां पर वल्लभ संप्रदाय का भगवान केशव राय जी का मंदिर बहुत अधिक प्रसिद्ध है, ठीक है। अब वल्लभ संप्रदाय के बारे में अगर हम बात करें तो देखो वल्लभ संप्रदाय की एक मुख्य विशेषता है हवेली संगीत, ठीक है। क्या विशेषता है? हवेली संगीत। जो वल्लभ संप्रदाय के जो मंदिर हैं उनको बोला जाता है हवेली, और वहां पर जो संगीत बजता है इसलिए वहां का हवेली संगीत, मंदिरों में बजने वाला संगीत बहुत ज्यादा फेमस है और हवेली संगीत वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख विशेषता है, ठीक है। जो किशनगढ़ का राजा हम नाम सुनते हैं नागरीदास, नागरीदास, ठीक है, सावंत सिंह उनका नाम था, बाद में वो नागरीदास के नाम से फेमस हुए, वो भी इसी संप्रदाय से प्रभावित होकर कृष्ण भक्ति में लीन हो गए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देवताओं की साल कहाँ स्थित है? तो देवताओं की साल मंडोर में स्थित है, ठीक है। ये जो मंडोर है वो मांडव्य ऋषि की, मांडव्य ऋषि की तप-, तपोभूमि थी। मांडव्य ऋषि ने यहाँ पर तप किया था, ठीक है। मांडव्य ऋषि से इस जगह का नाम मंडोवर हुआ और फिर बाद में उसी का नाम परिवर्तित होकर मंडोर हो गया, ठीक है। इस मंडोर में, मंडोर में एक मंडोर उद्यान है, वहां पर महाराजा अजीत सिंह, वहां पर महाराजा, महाराजा अजीत सिंह और महाराजा अभय सिंह के द्वारा, अजीत सिंह और अभय सिंह के द्वारा किसका निर्माण करवाया गया था? देवताओं की साल का निर्माण करवाया गया था। कहां पर? मंडोर में। इस जो देवताओं की साल है उसमें विशाल चट्टानों को काटकर सोलह बड़ी बड़ी मूर्तियां बनाई गई हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संगमरमर से निर्मित बाटाड़ू का कुआं कहाँ स्थित है? तो बाटाड़ू का जो कुआं है वो बाड़मेर में स्थित है, ठीक है। तो ये हमने राजस्थान की जो मुख्य मुख्य बावड़ी है, ठीक है, सरोवर है, सागर है, उनको हमने डिस्कस किया। Okay, thank you.